हेलो दोस्तों टेक ने दूसमा प्लोग का स्वागत है और स्वागत है आपका मेरी question answer series में हर संड़ी दोस्तों हमारा ये episode आता है और आप मुझसे दिल खोल के सवाल करते हैं और मैं आपको दिल खोल के जवाब देता हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है next session के लिए आप मुझसे इस वीडियो के नेचे जो चाहे दिल खोल के सवाल कर सकते हैं मैं next session में उनके जवाब देने की कोशिश करूगा आज तो ना बाई Redmi K20, K20 Pro, Vivo Z1, Realme X इतने सवाल थे कि मैं आपसे क्या बता हूँ मैं आपका नाम नहीं आता है तो मैं माफी चाहता लगिन में उमीद करता हूँ आपका सवाल यहां पर पिक हो गया होगा अब यहां पर सबसे पहला सवाल आ रहा है शाओमी लवर की तरफ से वह बोलते कि जादा resolution वाले content की उमीद करते हैं और वह आपको उस वाले display में कोशिश करता है दिखाने की तो यह चीज़ आपको समझना पड़ेगा तो यह चीज़ आपको समझना पड़ेगा is it safe or not कोई guarantee नहीं यह by custom ROM की अच्छे होते ज्यादा customization मिलता है कुछ कुछ टॉक होते तो बहुत होते हैं लेकि वारंटी वी वाइड हो जाती है और बहुत सारे कमिया इसमें मिलती है और कल को यह developers अपडेट पुश करना बंद कर जाता आप क्या करेंगे तो basically आपको custom ROM में official IP ratings आपको नहीं मिलती है तो वो यह P2I coating वाला scene आपको यहाँ पर भी मिलता है यहाँ पर दक्षिश अंबालिया बोलते है कि उनकी budget जो वो 15,000 की है वो 17,000 तक भी जा सकते है तो वो गोड़े कि Honor 9X क्या price माएगा मैं उसका wait करू या फिर Redmi K20 यहाँ पर ले लू देखिए Honor 9X के अभी price कुछ यहाँ पर बताएं नहीं कि क्या होगी उसमें केरीन 812 का processor होगा वो 730 से भी better होगा Android scores निकल कर आयता है तो वो 20,000 के उपर ही जाएगा तो आप मेरे क्याल से आप Redmi K20 लो 17 तो नहीं तो और आपको add करना पड़ेगा जब जाके अब Redmi K20 ले सकते है तो मे बहुत अच्छे सवाल किया देखिए आपके हम सब के smartphone से जो radiation होता है और अगर आप उसको airplane mode में डालते ना तो जो transmission होता है आपके phone से wireless transmission होता है वो radio tower तक का वो cut हो जाता है तो radiation जो एमिट होता है जो पहले होता था जब चालू रहता था वो थोड़ा कम हो जाता है airplane mode डाल बहुत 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 शुक्रिया और what is the expected price of Redmi K20 Pro and can this phone beat OnePlus 7 देखिए Redmi K20 Pro की expected price तो मैं आपको अभी नहीं बोल सकता हो लेकिन आप 25-30 दर की बीच में हो कि इतना थो हमें पता है गेमर आपिर बोलते हैं कि वीवो आईकू नियो इंडिया में कब आएगा देखिए भाई यह आभी कुछ नहीं पता यह कुछ अट्रा उन्नीस इसर के संथिंग प्राइस के आसपास लॉंच हुआ था आप लेकिन 845 कैमरा भी अच्छा है डिस्पेल भी कमाल का बैटरी भी बढ़िया बहुत कुछ अच्छी फीचिस दिया है मुश्किल से बॉक्स में फार्च जब दे भी देगा तो उसमें भी कुछ ना कुछ घोटा लेक करेगा वह तो आपको सतर तरी को पता चलेगा रंजना जया बोलते कि लव यू ब्रो लव यू तू और विच फोन शुड़ आई टेक अंडर 10,000 I think you should wait for realme 3i मैं आपको इस हो जाएगा मतलब मजा कर रहा हूं एसुस मैक्स प्रो एंट्री का वाई कुछ नहीं पता यह कव आएगा लेकिन मैंने बात तो किया था इंके इसुस के इंडिया है तो रुक रुक के बाते कर रहे तो मुझे लग गया वाई यह विदिन 6 MIUI 10 में क्यों कर रहे है मुझे नहीं पता करना चाहिए तो MIUI 11 में करना चाहिए लेकिन MIUI 11 जो है वो new and unique OS कर रहे है उसको और बना रहे है उसके बाद ही वो stable होगा लेकिन MIUI 11 मिलेगा July को जानने तो उसके बाद आपको पता चलेगा हितेश सिर्वी बोलते कि what is the future of Huawei Oak OS which was 60% faster than android Hongman OS हो सकता है या Oak OS हो सकता है या Ark OS हो सकता है कुछ भी हो सकता है चाहिना में तो Hongman जाएगा लेकिन globally पता नहीं देखें यह बात में आपसे क्या था यह बीच में अभी भी लटक रहे है क्योंकि जब तक Google और US वाला जो यह बै वाले यहां पर क्या करेंगे सोनी हमित बोलते कि अगर हम टेक्नो के मुबाइल ले लिए तो क्या अपडेट बगरा टाइम पर बिलेंगे और कस्टमर क्या बगरा देखिए वाइट टेक्नो इंफिनिक्स नो आइडिया यह कंपनी जो है वो फोन अच्छे देती है कोशिश अब दल भी बोलते के जिए फोन कब लॉंच होगा और प्राइस कितना होगा देखिए जिए फोन त्री आप बात करें शायद मुझे नहीं पता भी कभी लॉंच होगा जुलाई में तो बात हो रही ती कि जिए फोन त्री लोगों से बात किया था उसके बाद उन्हें होने तो पूछो मत श्रीवं बाटे का में वेटिंग फॉर मी एटरी इस एटरी अग्रेट चोईस माई बजट इस विफ्टीन तो सेविंटीन थाउजन देखिया अब प्राइस तो मुझे नहीं पता क्या प्राइस मैं का लेकिन येस अगर आप ज्यादा ही अच्छे कैमे अगरा लवर है तो मी एट की जो सीरिज आपको पता ना कैमेरे के मामला में किंग ती उस प्राइस में मी एत्री भी वैसी होगा लेकिन अडिशनल फीचर इस बार आपको अच्छे मिलेंगे जैसे कि अंडर इस फिंगर पिंट स्कैनर होगा पॉप-प सेल्फी होगी वगर नहीं होगा कल रोवे 6 पर मिलेगा आमन गयर बोलते एक जिनुस 9820 वसे स्नाप्डेगन 730 जी वसे स्नाप्डेगन 845 9820 लेटिस्ट सैंसंग एक जिनुस का फ्लैक्शिप प्रोसरे सबसे उपर आता है उसके बाद आता है 730 जी क्योंकि इसका जो CPU वह बैटर है अगरा उसक करती है ना बाई वी ओको नहीं किया वी ओक नीओं में आ रहा है होता है यह सब कुछ नहीं लेकिन बात तो यह witnessed when इस्तावाल नहीं कर सकते क्योंकि उन में कुछ-कुछ कमियां होती है ज्यादा तर ऐसे रिगारिंग हो कभी-कभी पुराने फ्लेक्षी प्रोसेस जो थे वह हैंग भी बहुत होते थे तो यह जो नए जो प्रोसेसर आना यह उप्टिमाइस्ट ज्यादा हो रहे हमारे यूज में आपको रेकěमेंड करता हो याँ यह पर अमेट नहीं के सब्सक्राइब को हैं तो चलता है और थोड़ा अच्छा जादा गेम विम खिलना या कुछ और तो रेडमी के 20 या पर वी नहीं गुले बोलते हैं कि रेल्मी का जो ओससे वह रेल्मी 3 pro में कभी आएगा इसके बारे में पता क्या है मैं अपने नए आपको अलगत की यह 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 वी बाकिछ हो नहीं नहीं बोलते हैं कि रेडमी नोट 8 प्रो कब लौंच होगा अपने सही सवाल क्या है एक leak आई थी पहले कि Redmi का एक ऐसा phone आएगा जो पहला phone होगा जो Redmi का जिसमे 64 MP वाला camera गाँ डूल camera के साथ में यह phone आएगा तो Redmi का Note 7 Pro भी यह पहला phone था Redmi का जो 48 MP की camera के साथ में था डूल camera है तो मेरे कहल से Redmi Note 8 Pro में आपको 100% 64 MP वाला camera मिलेगा बहुत ही जल्दी होगा जो आपको खुद मैं आपको बता दूगा BK साहाब बोलते कि क्या सच में Redmi Note 7 discontinue होगा और कोई भी update मिलेगा या नहीं देखिए भाई discontinue होगा तो फिर बहुत लेट बोलक छोड़ेगे तो छोड़ेगे ने तो नहीं छोड़ेगे या Android 9 के बाद बहुत अगर टाइम बाद अगर Android Q आया तो बोलक पुछ कर देंगे बाकी तो discontinue होगा तो उसके बाद में company एकदम से ही ना हाथ उटा देती है उसके बारे में मुझे कुछ नहीं बता सुरींदर मन बोलते कि विच फोन शुड़ है बाद Z1 Pro या फिर Realme X I think both are good मैं भी कुछ नहीं बोल सकता हूँ यह पंदर तरी को जब Realme X लाओ चुगा उसके बाद इमें आपको comparison करके बता हूँ मताँ आप जरूस उसके लिए करना तो यह तो दूस्तों आपके सवाल और मेरे जवाब उमीद करता हूँ आपको पसंद आयोगी अगर आपको पसंद आ तो जरूस वीडियो को लाइक करिए हर संड़े हम ऐसे ही करेंगे और आप ऐसे ही सवाल ठोपते रहना मिलते हैं आप से अगली वीडियो में ने वी आपको और आपको प्रूस आयोगी शिया टूस आपको जाता हैं आपको पस्काशन गापको वीडियो का।